Friends, good morning and welcome to our YouTube channel. So start करते हैं ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ नवंबर के इम्पोर्टेंट करंट अफेयर्स। तो करंट अफेयर्स स्टार्ट करने से पहले हम लास्ट डे के करंट अफेयर्स का रिवीजन कर लेते हैं। सो, देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन है 2021 में देश का सर्वश्रेष्ठ पुलिस थाना का पुरस्कार किस पुलिस थाने को मिला है? इसका आंसर होगा सदर बाजार थाना जो कि दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब्दुल्ला हामडोक किस देश के फिर से प्रधानमंत्री बने हैं? इसका आंसर होगा फ्रेंड्स सूडान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने वर्चुअल तरीके से किस राज्य में रानी गैदिनल्यू आदिवासी स्वतंत्रता सेनानी संग्रहालय यानी कि Rani Gaidinliu tribal freedom fighters museum की आधारशिला रखी है? इसका आंसर होगा मणिपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पांचवें एशियाई युवा पैरा खेल 2025 का आयोजन कहाँ होगा? तो इसका आंसर है फ्रेंड ताशकंद, उज्बेकिस्तान, जो कि उज्बेकिस्तान की राजधानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, cooking to save your life पुस्तक को किसने लिखा है? इसका आंसर होगा अभिजीत बनर्जी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय स्टेट बैंक यानी कि एसबीआई रिसर्च ने वित्त वर्ष 2022 के लिए भारत के जीडीपी कितना रहने का अनुमान लगाया है? इसका आंसर होगा फ्रेंड्स 9.3 से 9.6 परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने भारतीय सेना के ग्रुप कैप्टन जो है अभिनंदन को किस पुरस्कार से सम्मानित किया है? तो इसका आंसर है वीर चक्र से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार ने 13 राज्यों में हेल्थ केयर में सुधार के लिए एशियाई विकास बैंक यानी कि एडीबी के साथ कितने मिलियन डॉलर के कर्ज समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? इसका आंसर होगा 300 मिलियन डॉलर पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोईता बंदना महोत्सव जो है वो किस राज्य में मनाया जाता है? सो इसका आंसर होगा फ्रेंड्स ओडिशा में। अब स्टार्ट करते हैं आज के करंट अफेयर्स की, अपने दिन की शुरुआत करते हैं ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ अक्टूबर नवंबर 2021 के इम्पोर्टेंट करंट अफेयर्स के साथ। सो, आज का फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, एटीपी फाइनल्स खिताब जो है 2021 का किसने जीता है? इसका सही आंसर होगा option number B Alexander Zverev. ATP जो है पूरे विश्व में टेनिस को रेगुलेट करता है और टेनिस में जर्मनी के जो अलेक्जेंडर ज़्वेरेव हैं उन्होंने डेनियल मेदवेदेव जो है उनको 6-4 6-4 से हराया है और इसका आयोजन स्थल जो था वो था इटली के ट्यूरिन में।
एटीपी का जो फुल फॉर्म है वो है एसोसिएशन ऑफ टेनिस प्रोफेशनल। इसकी स्थापना हुई थी फ्रेंड्स सितंबर 1972 को और इसका मुख्यालय है लंदन यूके में और इसके अध्यक्ष जो हैं वो हैं एंड्रिया गाउंडेंजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किन तीन देशों के तटरक्षक बलों के बीच त्रिपक्षीय सैन्य अभ्यास जो है जिसका नाम दोस्ती है आयोजित हुआ है? इसका सही आंसर होगा option number B, Maldives, Bharat और श्रीलंका। इन तीनों देशों के बीच में त्रिपक्षीय सैन्य अभ्यास दोस्ती का आयोजन किया गया है और तीनों देशों के तटरक्षक बलों ने आपसी सहयोग को बढ़ाने के लिए इस अभ्यास को किया है और इसका पंद्रहवां संस्करण है और जो इसका आयोजन हुआ है वो मालदीव में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, महिलाओं के खिलाफ हिंसा के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस जो है यानी कि international day for the elimination of violence against women 2021 कब मनाया गया है? तो इसका सही आंसर होगा option number C, twenty fifth of November को मनाया गया है। और 26 नवंबर को हम मिल्क डे, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन डे दोनों सेलिब्रेट करते हैं। हर साल इस दिवस को 25 नवंबर को संयुक्त राष्ट्र द्वारा चिन्हित किया जाता है और इस दिवस को मनाने के लिए जो उद्देश्य है कि उस महिलाओं में ऐसी जागरूकता को पैदा करना है जो कि दुनिया भर में जितनी भी महिलाएं हैं उनको घरेलू हिंसा, उनके ऊपर हो रहे बलात्कार और अन्य प्रकार की जो भी हिंसा है उनका उनको शिकार होना पड़ता है। और इस बार की जो 2021 की जो थीम रही थी वो है orange the world and violence against women now. Next question है फ्रेंड्स, धरती को एस्ट्रॉयड के हमलों से बचाने के लिए दुनिया का पहला डार्ट मिशन को किसने लॉन्च किया है? इसका सही आंसर होगा option number D, NASA. NASA के द्वारा इस मिशन को लॉन्च किया गया है। डार्ट जो है जिसका फुल फॉर्म है डबल एस्ट्रॉयड रीडायरेक्शन टेस्ट और इसका, इसका काम क्या है और किस उद्देश्य से इसको लॉन्च किया गया है वो है कि धरती पे, धरती को एस्ट्रॉयड यानी कि क्षुद्र ग्रह के हमलों से बचाने के लिए नासा ने एक मिशन को लॉन्च किया है जिसका नाम है डार्ट। और इसका जो मुख्य उद्देश्य है कि अंतरिक्ष में चक्कर लगा रहे एस्ट्रॉयड की दिशाओं का पता करना है। और इसको लॉन्च किया है स्पेसक्राफ्ट की, स्पेसक्राफ्ट ने और स्पेसक्राफ्ट को फॉल्कन रॉकेट के माध्यम से अंतरिक्ष में भेजा गया है और जहां वो एस्ट्रॉयड से टकराएगा जाके और उसके बाद ये पता चलेगा कि जो एस्ट्रॉयड है उसकी दिशा में कोई बदलाव हुआ है या नहीं। और स्पेस एक्स ने इस रॉकेट को कहाँ से रवाना किया है तो कैलिफोर्निया स्थित वैंडेनबर्ग स्पेस फोर्स बेस से इसको रवाना किया गया है और इस रॉकेट का इस्तेमाल जो है स्पेस एक्स फॉल्कन 9 से किया गया है।
नासा जो कि एक अमेरिका की स्पेस एजेंसी है और हमारे इंडिया की जो है डीआरडीओ और अमेरिका की है नासा, जिसका फुल फॉर्म है national aeronautics and space administration, यानी कि राष्ट्रीय वैमानिकी और अंतरिक्ष प्रबंधन। इसकी स्थापना हुई थी 29 जुलाई 1958 को और इसका हेडक्वार्टर है फ्रेंड्स वॉशिंगटन डीसी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के थुलमा कंबल को जीआई टैग मिला है? थुलमा कंबल को जीआई टैग, जीआई टैग का मतलब क्या होता है कि किसी भी वस्तु को उसकी विशेष गुणवत्ता को बताने के लिए एक प्रतीक चिन्ह दिया जाता है, जिसे हम जीआई टैग के नाम से जानते हैं, यानी कि जियोग्राफिकल इंडिकेशन। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, उत्तराखंड। यह पारंपरिक कंबल जो है उसकी बेहतरीन गुणवत्ता के लिए और उसे मुख्य रूप से भोटिया समुदाय की जो महिला होती हैं उन्हें अपने हाथों से बुनकर इसको बनाती हैं। और जीआई टैग का क्या है कि किसी भी उत्पाद के लिए एक प्रतीक चिन्ह के समान होता है जो उत्पाद की विशिष्ट भौगोलिक स्थिति यानी वो कहाँ से है और उसकी विशेष गुणवत्ता यानी कि उसकी क्वालिटी क्या है और उसके पहचान के आधार पर इस टैग को दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश में कहा 600 मेगावाट के अल्ट्रा सोलर पावर पार्क यानी कि सौर ऊर्जा पार्क की आधारशिला रखी है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि झांसी में। ऑप्शन नंबर ए क्या है? लखनऊ, जो कि गोमती नदी के किनारे स्थित है। वाराणसी जो कि गंगा नदी के किनारे स्थित है, और डी जो है कानपुर, ये भी गंगा नदी के किनारे ही स्थित है। प्रधानमंत्री जो है हमारे नरेंद्र मोदी जी ने, उन्होंने उत्तर प्रदेश के झांसी में 600 मेगावाट के अल्ट्रा मेगा सोलर पार्क की आधारशिला रखी है। और जो यह कदम है बुंदेलखंड क्षेत्र को प्रचुर मात्रा में भूमि और सूर्य के प्रकाश के साथ राज्य में सौर ऊर्जा केंद्र में बदलने का प्रयास करेगा। उत्तर प्रदेश जिसकी राजधानी है लखनऊ और यहाँ के मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ, जो कि बीजेपी यानी कि भारतीय जनता पार्टी से हैं और इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है गोरखपुर और यहाँ की जो गवर्नर है वो है आनंदीबेन पटेल। इलाहाबाद उत्तर प्रदेश उच्च न्यायालय के जो मुख्य न्यायाधीश हैं वो है राजेश बिंदल और इला उत्तर प्रदेश का जो उच्च न्यायालय का जो खंडपीठ है वो एक लखनऊ में भी स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पांचवें एशियाई युवा खेल 2025 का आयोजन कहाँ होगा? इसका सही आंसर होगा option number D, Tashkent, Uzbekistan में। पांचवा एशियाई युवा खेल 2025 और जो पांचवा एशियाई युवा पैरा खेल है 2025 वो भी ताशकंद उज्बेकिस्तान में एक ही जगह पर आयोजित किया जाएगा।
और इसकी मेजबानी करेगा उज्बेकिस्तान की राजधानी जो है ताशकंद, और इसकी मंजूरी जो दी है वो है एशियन पैरालंपिक समिति ने दी है। पहली बार एशियन यूथ गेम 2025 और एशियन यूथ पैरा गेम्स 2025 का जो आयोजन है एक ही शहर और एक ही जगह पर किया जाएगा। It's a very important point friends. So इसका संस्करण पांचवा है और इसका आयोजन स्थल है ताशकंद, उज्बेकिस्तान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय नीति आयोग के सतत विकास लक्ष्य शहरी भारत सूचकांक 2021-22 यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स में कौन सा शहर शीर्ष पर रहा है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, शिमला। केंद्रीय नीति आयोग जिसके अध्यक्ष हैं हमारे नरेंद्र मोदी जी, उनके सतत विकास लक्ष्य शहरी भारत सूचकांक 21-22 में शिमला शहर जो है देश भर में शीर्ष स्थान पर रहा है और इसके सूचकांक में सामाजिक, आर्थिक और पर्यावरणीय मापदंडों पर नीति आयोग ने 56 शहरों का मूल्यांकन किया है, जिसमें से टॉप 10 शहरों में शिमला को 100 में से 70.75.50 अंकों के साथ फर्स्ट स्थान मिला है और पहली बार शहरी क्षेत्रों के लिए ऐसी रैंकिंग घोषित की गई है। और टॉप थ्री शहर जो रहे हैं उनमें फर्स्ट है शिमला, सेकंड है कोयम्बटूर और थर्ड है चंडीगढ़ और सबसे आखिरी जो शहर है वो रहा है धनबाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, resolved uniting nations in a divided world किसकी आत्मकथा लॉन्च हुई है? सो इसका सही आंसर होगा option number B, Ban Ki Moon. Ban Ki Moon जो है वो यूनाइटेड नेशंस के पूर्व अध्यक्ष भी रह चुके हैं और इस पुस्तक को लॉन्च किया है नामक पुस्तक जो है संयुक्त राष्ट्र के पूर्व महासचिव उनकी आत्मकथा है और इसमें जीवन के उनके अनुभव और चुनौतियां भी शामिल है जिनका लेखक ने अपने जीवन में सामना किया और संयुक्त राष्ट्र यानी कि यूनाइटेड नेशन में अपने कार्यकाल का जो भी उन्होंने काम किया है उसका वर्णन भी इस बुक में किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, टाइम मैगजीन इंडिया ने लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड 2021 से किसे सम्मानित किया है? सो इसका राइट आंसर होगा option number B, DC Singhania को। फ्रेंड्स एक क्वेश्चन भी है जिसका आंसर आप सब अपने कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। लास्ट का एक क्वेश्चन है जो है अंतर्राष्ट्रीय एमी पुरस्कार 2021 जो है उसे किसे सम्मानित किया गया है? सो, इसका आंसर फ्रेंड्स अपने कमेंट बॉक्स में दीजिएगा और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है सो प्लीज़ इसको लाइक एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और इसको ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स, फैमिली ग्रुप एंड सब में शेयर करिएगा। सो, हम इस वीडियो को थाउजेंड लाइक्स तक पहुंचाने का टारगेट रखते हैं, सो प्लीज़ हमें सपोर्ट करिएगा। Thank you.